दोस्तों, अगर आप भी हमसे अपना CGPDTM का interview का एक्सपीरियंस शेयर करना चाहते हैं तो आप हमारे नंबर पर हमें व्हाट्सएप कर सकते हैं। हमारा नंबर है nine eight six zero nine six six nine seven four. इस नंबर पर आप, आप हमें व्हाट्सएप करके अपना CGPDTM का interview experience शेयर कर सकते हैं। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे Polymer Science का interview experience. नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग? स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल पर। देखिए दोस्तों, मैं आपको ऑलमोस्ट काफ़ी सारे एक्सपीरियंस, जो भी interview के एक्सपीरियंस हैं, शेयर कर चुका हूं। मैं आपको बता देता हूं कौन-कौन से मैंने आपसे शेयर कर दिए हैं। बायोटेक्नोलॉजी कर दिया है आपका, फूड टेक्नोलॉजी कर दिया है, केमिस्ट्री कर दिया है, Polymer Science का आज हम कर रहे हैं, बायोमेडिकल का भी कर दिया है मैंने, इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कम्युनिकेशन कर दिया है, computer science and information technology. देखिए, सीएस और आईटी का मैं जो मैंने फर्स्ट वीडियो डाला था, जो फर्स्ट वीडियो था उसमें मैंने आपको सीएस और आईटी का ही interview experience शेयर किया था, कंप्यूटर साइंस का, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी का। तो आप उस वीडियो को देख लीजिएगा। जो बच्चे बार-बार कमेंट करके बोल रहे हैं कि सर कंप्यूटर साइंस का आपने वो हमें वीडियो प्रोवाइड करा दीजिए interview experience, तो मैं ऑलरेडी दे चुका हूँ, आप उस वीडियो को देख लीजिएगा। अगर और फर्दर फ्यूचर में हमारे पास इससे रिलेटेड सीएस का कोई एक्सपीरियंस आता है पूरा ब्रॉड मतलब डिटेल में, तो फिर हम आपको वो भी शेयर करेंगे। फिजिक्स का भी हम शेयर कर चुके हैं आपसे, सिविल इंजीनियरिंग भी कर चुके हैं और टेक्सटाइल इंजीनियरिंग भी कर चुके हैं। मतलब ऑलमोस्ट आपका सिर्फ जो बच रहा है, क्या बच रहा है, मेटलर्जी, मैकेनिकल, इलेक्ट्रिकल और इसके बाद बायोकेमिस्ट्री। बाकी सिर्फ ये चार बच रहे हैं, बाकी 10 के 10 एक्सपीरियंस हम आपसे शेयर कर चुके हैं। ठीक है, आज के इस वीडियो में दोस्तों हम लोग डिस्कस करेंगे Polymer Science का interview experience. चलिए शुरू करते हैं। देखिए इनसे किस तरह के क्वेश्चंस पूछे गए हैं। जो इन्होंने अपने आप से interview experience शेयर किया है, इन्होंने बोला है कि 15 से 20 मिनट तक मेरा interview चला है। और इन्होंने एक चीज़ और बोली है जो कि हम आपको वीडियो के लास्ट में डिस्कस करेंगे। वो इन्होंने ये बोला है कि ऐसा नहीं है कि 15 से 20 मिनट का ही interview चल रहा है, इससे ज़्यादा टाइम भी लिया जा रहा है। और इनके पैनल में दो मेल मेंबर्स थे और एक फीमेल। ठीक है, अब जो फीमेल कैंडिडेट, जो आपका ये फीमेल मेंबर थी, जो ये आपका interview पैनल में, ये मोस्टली आपको सब, सभी कैंडिडेट से एचआर के क्वेश्चंस पूछ रही हैं। इनसे जो एचआर के क्वेश्चंस पूछे गए हैं, बेसिकली इनका कुछ इंट्रोडक्शन हुआ है, उसके बाद इनसे पूछा गया है कि आपने एमटेक के बाद जो आपका 2 इयर्स का गैप है, आपने एमटेक किया है तो आपका 2 इयर्स का गैप है और इसमें 2 इयर्स के गैप में आपने क्या किया है। तो उन्होंने बताया कि जो भी डिफेंस कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स होते हैं, सीडीएस या फिर एफकैट, इसकी हमने प्रिपरेशन करी। तो उन्होंने इनसे क्वेश्चन ये कर लिया है कि जब कि आप ग्रेजुएशन के बाद ही इस एग्ज़ाम के लिए एलिजिबल हैं, तो फिर आपने एमटेक के बाद इस एग्ज़ाम की तरफ क्यों तैयारी करने का प्लान किया। दूसरा क्वेश्चन इनसे पूछा गया है कि आपने एमटेक क्यों चूज़ किया। ठीक है, आईआईटी दिल्ली से इन्होंने एमटेक किया है, तो इनसे पूछा गया है कि आपने एमटेक क्यों चूज़ किया, ग्रेजुएशन के बाद आप एमटेक की तरफ क्यों गए।
आईपीआर में देखते हैं, आईपीआर में इनसे क्या-क्या क्वेश्चंस पूछे गए। देखिए सिंपल सिंपल क्वेश्चंस थे। एक तो बेसिकली इनका जो जर्नल है, जो इनका पेपर था, जो इनका रिसर्च पेपर था, उससे रिलेटेड पूछा गया। तो इनसे क्या पूछा गया है, name of journal of your paper and its impact factor, research paper versus patent, why your research paper can't be patented. तो जो इनका रिसर्च पेपर था इससे रिलेटेड इनसे क्वेश्चन पूछा गया है कि जो आपका रिसर्च पेपर है इसको Patent क्यों नहीं किया जा सकता है। ये पहला क्वेश्चन आईपीआर में पूछा गया। दूसरा पूछा गया है कि if patented in US can you take patent in India. अगर आपका Patent यूएस में है तो क्या आप India में Patent करा सकते हैं, ये इनसे क्वेश्चन पूछा गया। तीसरा क्वेश्चन पूछा गया कैन यू Patent वाटर, क्या आप वाटर का Patent करा सकते हैं। और ये सब मैंने आपको पढ़ाया, अगर आपने पढ़ा होगा, ध्यान से पढ़ा होगा, जहाँ पर मैंने आपको पूरा डिटेल में पढ़ाया था किन चीज़ों का हम Patent करा सकते हैं, किन चीज़ों का हम Patent नहीं करा सकते हैं। पीसीटी क्या होता है, अगर आपको India में Patent कराना है या फिर India से बाहर कराना है, अगर किसी ने बाहर कंट्री में करा लिया तो India में करा सकता है, ये सब मैंने आपको डिटेल में पढ़ाया। इसके बाद देखिए क्या है, इसके बाद इनसे एक और क्वेश्चन पूछा गया, वो पूछा गया US patent issues on Indian ancient herbs like turmeric और तुलसी। अगर आपने हमारा वीडियो देखा होगा ट्रेडिशनल नॉलेज का, तो वहाँ पे आपको इसका आंसर मिल जाएगा। चलिए, ये थे इनके आईपीआर से रिलेटेड क्वेश्चंस पूछे गए और कुछ एचआर से रिलेटेड क्वेश्चंस पूछे गए। अब देखते हैं मेन जो आता है टेक्निकल, क्योंकि सबसे ज़्यादा टेक्निकल पर ही फोकस किया जा रहा है, जैसा कि अभी तक इन सारे इंटरव्यूज़ में देखा जा रहा है। टेक्निकल में देखिए इनसे किस तरह के क्वेश्चंस पूछे गए हैं। पहला क्वेश्चन पूछा गया है व्हाट्स योर एमटेक प्रोजेक्ट, आपका जो एमटेक में जो आपने प्रोजेक्ट किया था वो हमें जो प्रोजेक्ट के बारे में डिटेल में बताइए। दूसरा क्वेश्चन पूछा गया what's epoxy with structure, how is it it is manufactured, what are different hardeners that can be used with it. ठीक है। Third question, reaction of epoxy with anhydride acid and maleic acid. Question number four इनसे किया गया reaction of methacrylate polymerization of styrene to polystyrene, which process and condition, ये इनसे क्वेश्चन पूछा गया है मेथाक्राइलेट का रिएक्शन। क्वेश्चन नंबर फाइव पूछा गया है why aluminium particles as loading material, influence on varying percent loading from one five percent to higher percent like ten और ट्वेंटी परसेंट। अब ये मुझे नहीं मालूम एग्जैक्टली क्या होता है, तो जो भी Polymer Science के कैंडिडेट्स हैं उनको पता होगा इसका कहने का क्या मतलब है। Why aluminium particles as loading material. Question number six पूछा गया इनसे, अच्छा कुछ कुछ रिएक्शंस इनसे वहाँ पर पेपर में लिखवाए भी गए हैं, ड्रॉ भी करवाए गए हैं। ठीक है।
क्वेश्चन नंबर सिक्स है what kind of adhesives can be made from epoxy, किस तरह के एडेसिव्स बनाए जाते हैं इपॉक्सी से। क्वेश्चन नंबर सेवन है, इनसे पूछा गया kinetics of free radical polymerization, how you can terminate the reaction, how you can terminate the reaction, what if initiator concentration is doubled. Question number eight इनसे पूछा गया है segmental length versus Kuhn length, ये क्या होता है। Question number nine, condition at which bulk polymerization happens. देखिए जैसा कैंडिडेट्स मुझे मैसेज भेजते हैं ऐसा ही उनका एज इट इज़ मैसेज मैं कॉपी करता हूँ, पीपीटी पर स्लाइड बना देता हूँ और आपके सामने शेयर कर देता हूँ, ताकि आपको ये ना लगे कि कुछ ऐसा तो नहीं कहीं से भी आपको क्वेश्चन मैं दे दे रहा हूँ। जैसा कैंडिडेट्स ने मुझसे शेयर किया मैं आपसे एज इट इज़ वैसा ही एक्सपीरियंस उनका आपसे शेयर कर देता हूँ। क्वेश्चन नंबर टेन है explain A I B N thermal decomposition. A I B N thermal decomposition क्या होता है। क्वेश्चन नंबर इलेवन इनसे पूछा गया what's T G and which order transition is it. अब ये टी जी क्या होता है मुझे नहीं मालूम है, आप Polymer Science के बैकग्राउंड से होंगे तो आपको पता होगा, या फिर इसको क्या पढ़ा जाता है, कम्युनिकेट कैसे किया जाता है, क्या इसका कम्युनिकेट प्रोनाउंसिएशन क्या है मुझे नहीं मालूम, हो सकता है आपको पता हो। What's T G and which order transition is it and why, explain in relation to free volume available. ये इनसे टेक्निकल के क्वेश्चंस पूछे गए। अब जब इनका पूरा interview हो गया, इसके बाद इन्होंने लास्ट में कुछ और मुझे मैसेज किया था, तीन चार लाइन में इन्होंने बेसिकली अपना एक्सपीरियंस शेयर किया। उस एक्सपीरियंस में इन्होंने देखिए क्या लिखा है, इन्होंने बोला है eighty percent questions were chemistry oriented, अस्सी परसेंट क्वेश्चन इनके में जो आए हैं वो केमिस्ट्री ओरिएंटेड थे। They gave many reactions to write on paper, उन्होंने उनको बहुत सारे ऐसे रिएक्शंस बोले जिनको आपको पेपर में लिखना था, ठीक है। तो रिएक्शंस भी इनसे पूछेगा। और इन्होंने क्या बोला कि I can't even heard of what were they, मतलब इन्हें पता ही नहीं था कि वो कौन से रिएक्शंस इनसे पूछे गए। चार पांच ऐसे रिएक्शंस थे जो इनको नहीं पता था, जिसका ये आंसर नहीं कर पाए। तो उन्होंने लिखा only able to answer about forty to fifty percent questions of technical nature. It's also not like everybody is getting fifteen to twenty minutes because candidate just before me was interviewed for about forty to forty five minutes. तो ऐसा नहीं है, जैसा कि मैंने आपको बताया वीडियो के स्टार्टिंग में, ऐसा नहीं कि हर किसी के साथ पंद्रह से बीस मिनट एक एवरेज टाइम दे दिया गया तो पंद्रह से बीस मिनट ही हो रहा है। और इन्होंने बोला जो इनसे पहले का कैंडिडेट था जिसका interview हुआ है उसका फोर्टी से फोर्टी फाइव मिनट्स तक interview चला है। अब देखिए इसके पीछे दो फैक्टर्स या दो रीज़न हो सकते हैं। <clears throat> पहली चीज़, चलिए हम मान सकते हैं कि इनका interview डिटेल में चला। दूसरी चीज़ ये हो सकता है कि जिस ब्रांच में आपके कम कैंडिडेट्स हैं, जिस ब्रांच में कम कैंडिडेट्स हैं तो कम कैंडिडेट्स को ही बुलाया जाएगा, ऑब्वियस है। जितने कम कैंडिडेट्स होंगे तो ऑब्वियस है कि मान लीजिए आपने बोल दिया एक दिन में, सपोज हम मानते हैं आज कंप्यूटर साइंस का interview है, एक दिन में आपने हंड्रेड कैंडिडेट्स बुला लिए, ठीक है। दूसरा मैंने माना चलिए Polymer Science है, आप अब यहाँ पर वैकेंसी कम है, कैंडिडेट्स बुलाए कम है, एलिजिबल कैंडिडेट्स ही सिर्फ मान लीजिए थर्टी हैं या फोर्टी हैं, तो ऑब्वियस है कि अब आपको एक दिन में हंड्रेड का interview लेना है तो आप यहाँ पर कम टाइम देंगे interview के लिए, और यहाँ पर एक दिन में आपको फोर्टी का लेना है तो आप ऑब्वियस है interview के लिए ज़्यादा टाइम लेंगे। तो इसके पीछे एक रीज़न ये भी हो सकता है, अगर आपके सेम ब्रांच का interview हुआ है तो हो सकता है इसके पीछे ये रीज़न हो सकता है। लेकिन ये जैसा कि मैंने बोला, ये हर किसी के साथ नहीं है कि हंड्रेड परसेंट सबके साथ यही हो रहा है, ये ऑन एन एवरेज है। जैसे इसके पहले मुझे एक फूड टेक्नोलॉजी का जिन्होंने interview experience शेयर किया था, उनका भी थर्टी से thirty five, almost thirty five minutes तक चला था, ठीक है। तो बहुत रेयर है जिनको आप बहुत जल्दी जल्दी में ले रहे हैं, पंद्रह मिनट में मैक्सिमम दस से पंद्रह मिनट, अदरवाइज़ वो इतना ही टाइम ले रहे हैं, ठीक है। बीस पच्चीस मिनट ऑन एन एवरेज है, चालीस पैंतालीस मिनट बहुत कम है, एक दो कैंडिडेट का आ गया तो आ गया, अदरवाइज़ पच्चीस तीस मिनट ये ऑन एन एवरेज ले रहे हैं। और इसके बाद इन्होंने लास्ट में लिखा है don't ignore polymer chemistry, just like what happened at mains paper. Mains के पेपर में भी आपके में पूरे में पॉलीमर केमिस्ट्री भरा पड़ा था। तो उन्होंने बोला है कि आप पॉलीमर केमिस्ट्री को इग्नोर मत करिए, वहाँ से आपसे ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चंस आपके वहीं से पूछे जा रहे हैं पॉलीमर केमिस्ट्री से। अब देखिए, जैसा कि मैंने आपको बताया कि हर interview में ऐसा नहीं कि जो ये क्वेश्चंस मैंने आपसे शेयर किए हैं, ये जितने भी क्वेश्चंस मैंने आपसे शेयर किए हैं, ऐसा नहीं है कि यही सारे क्वेश्चंस आपसे भी interview में पूछे जाएंगे, ऐसा बिल्कुल नहीं है। लेकिन हाँ, ये है कि आपको पता चल सकता है कि चलो हाँ, कुछ इस तरह का हम प्रिपेयर, प्रिपेयर कर सकते हैं। लेकिन ये इस भूल में बिल्कुल मत रहिएगा कि यही क्वेश्चन आपसे पूछा जाएगा, बिल्कुल डिफरेंट क्वेश्चन आपसे पूछा जाएगा। तो आप अपने आप को उसके अकॉर्डिंग प्रिपेयर करके रखें, तैयार करके रखें। और जैसा कि मैंने बोला, किसी तरह की कोई जानकारी चाहते हैं तो आप इस वीडियो के नीचे कमेंट कर सकते हैं या फिर आप हमें व्हाट्सएप कर सकते हैं। और अगर आप अपना interview experience हमसे शेयर करना चाहते हैं तो हमारे नंबर nine eight six zero nine six six nine seven four पर आप हमसे शेयर कर सकते हैं। और जैसा कि मैंने आपको बता दिया है, अब हमारे पास सिर्फ चार बचे हुए हैं। कौन-कौन से? एक आपका बायोकेमिस्ट्री जो मुझे शेयर करना है, ये शायद मोस्ट प्रॉब्ली आया है या नहीं है, मुझे एग्जैक्ट नहीं मालूम, शायद मैसेज किया था किसी ने। इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग अभी तक हमारे पास नहीं आया है, मैकेनिकल इंजीनियरिंग का एक्सपीरियंस अभी तक हमारे पास नहीं आया और मेटलर्जी का नहीं आया। बाकी ऑलमोस्ट मैं आपसे सारे interview experience शेयर कर चुका हूँ। कोई और जानकारी चाहते हैं दोस्तों तो इस वीडियो के नीचे आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। So thank you very much and thank you for watching.